हेलो दोस्तों, Pratiyogita Darpan current affair series में आज हम लोग नवीनतम सामान्य ज्ञान को देखेंगे। इससे पहले हमने नेशनल, इंटरनेशनल और जो भी इकोनॉमिक्स से जुड़े हुए करंट अफेयर्स दिए रहते हैं उन्हें डिस्कस कर लिया है। तो आज हम नवीनतम करंट अफेयर्स को कंप्लीट करेंगे। चलिए देखते हैं, ये सभी चीज़ों को तो हमने कल पढ़ ही लिया था, कंप्लीट कर लिया है। चलिए आज की जो टॉपिक है हम वहाँ आते हैं। पर सबसे पहले आपके लिए एक प्रश्न होगा, उसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो चलिए हम पहले प्रश्न देखते हैं कि प्रश्न क्या है, उसके बाद हम यहाँ पर आज का करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे। प्रश्न है, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के संबंध में कौन सा विकल्प सही नहीं है। तो गाइस कल ही हमने इसके बारे में बहुत ही डिटेल में अच्छे से चर्चा की थी, तो I hope आप इसका आंसर हमें अच्छे से बता पाएंगे करंट कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है वो है 15 फरवरी 2023 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की मंजूरी दी है। इस प्रोग्राम का संचालन जो अवधि है वो फाइनेंशियल ईयर 2022-23 से 25-26 तक है। इसके साथ ही इसके लिए जो आवंटन किए गए हैं, वित्तीय आवंटन, वो 3800 करोड़ रुपए हैं। साथ ही पहले चरण में इस प्रोग्राम का जो कार्यान्वयन होगा वो 663 गांव पे किया जाएगा। तो फटाफट आप इसका आंसर हमें बताएं कमेंट बॉक्स में। चलिए हम अपना करंट अफेयर्स डिस्कस करते हैं। तो जो सबसे पहले यहाँ पे दिया रहता है शब्द संक्षेप दिया रहता है नवीनतम सामान्य ज्ञान में, इसे देखेंगे। शब्द संक्षेप में क्या दिया हुआ है, S S L V. S S L V यहाँ पे फुल फॉर्म इसका हो जाएगा स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ये इसरो के द्वारा विकसित किया गया है और इसका जो यूज़ किया जाता है ना वो छोटे और कम वजनों के उपग्रहों को अंतरिक्ष की निचली कक्षा में स्थापित करने के लिए किया जाता है। इसके माध्यम से कम लागत पर जो छोटे उपग्रह हैं उन्हें अंतरिक्ष की निचली कक्षा में स्थापित किया जा सकता है। चलिए अब हम आगे देखेंगे नियुक्तियों के बारे में। अभी हाल ही में जो सुप्रीम कोर्ट है वहाँ पे न्यायाधीशों की नियुक्तियाँ हुई हैं, तो उनके बारे में बताया गया है। और अब इस तरह से सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की जो संख्या है वो 34 हो गई है सीजेआई को मिला के। चलिए हम देखते हैं किन के किन की नियुक्ति यहाँ पे हुई है। न्यायमूर्ति पंकज मित्तल जो कि हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हुआ करते थे, संजय करोल ये पटना के मुख्य न्यायाधीश हुआ करते थे, पीवी संजय कुमार मणिपुर से थे, अहसानुद्दीन अमानुल्लाह ये पटना हाई कोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश थे, साथ ही मनोज मिश्र इलाहाबाद के वरिष्ठ न्यायाधीश थे, राजेश बिंदल ये भी इलाहाबाद से थे और साथ ही अरविंद कुमार। तो इन लोगों की नियुक्ति की गई है। अब यहाँ पे दोस्तों इनमें से बहुत सारे ऐसे न्यायाधीश हैं ना जिनकी जो सेवानिवृत्ति है वो भी 2023 के टाइमिंग में ही हो जाएगी, दिसंबर तक, ठीक है। तो इसमें कितने न्यायाधीश कुल शामिल हैं, तो कुल 7 जो न्यायाधीश हैं ना दोस्तों इनकी सेवानिवृत्ति भी 2023 में ही हो जाएगी। दो न्यायाधीशों की जो सेवानिवृत्ति होगी वो मई 2023 में हो जाएगी, तीन की जून 2023 में, एक न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति जुलाई 2023 में और एक न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति दिसंबर 2023 में हो जाएगी। तो यहाँ पे यही बताया गया था। चलिए आगे देखेंगे, केनरा बैंक के नए प्रबंध निदेशक की नियुक्ति की गई है। सत्यनारायण राजू जो केनरा बैंक के नए प्रबंध निदेशक बने हैं और इन्होंने स्थान लिया है एल वी प्रभाकर का। तो ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, चार फरवरी 2023 में चार उच्च न्यायालयों में नए मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई है। गुजरात उच्च न्यायालय में सोनिया गिरधर गोकानी की नियुक्ति की गई है और ये तेईस फेब को इनका जो सेवानिवृत्ति था वो भी हो जाना था, ठीक है। नेक्स्ट है, त्रिपुरा उच्च न्यायालय जसवंत सिंह की नियुक्ति की गई है और इनकी भी तेईस फेब को ही सेवानिवृत्ति हो गई है। फिर यहाँ पे गुवाहाटी उच्च न्यायालय संदीप मेहता को नियुक्त किया गया है और जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट के लिए एन कोटीश्वर को नियुक्त किया गया है। चलिए I hope ये सभी चीज़ें याद होंगी। इन लोगों के नाम आप याद रख सकते हैं, एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हम देखेंगे कि नीति आयोग के जो अध्यक्ष है ना, नीति आयोग के सॉरी सीईओ, उनकी नियुक्ति के बारे में बताया गया है। तो हम सभी को पता है कि नीति आयोग के नए सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम हैं। चलिए आगे देखेंगे, थल सेना के नए उप प्रमुख की नियुक्ति की गई है lieutenant general M V Suchindra Kumar और इन्होंने स्थान लिया है lieutenant general B S Raju का। नेक्स्ट है, यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत बनाए गए हैं आयुष्मान खुराना। तो ये याद रखेंगे, एग्ज़ाम में पूछा जाएगा जो पूछा जा सकता है। साथ ही डीजीसीए के नए महानिदेशक जो हैं वो विक्रम देवदत्त बने हैं और इन्होंने स्थान लिया है श्री अरुण कुमार का। अब यहाँ पे अगर हम देखें कि डीजीसीए का फुल फॉर्म क्या होता है तो ये होता है directorate general of civil aviation. अब यहाँ पे नामीबिया में भारत के नए राजदूत की नियुक्ति की गई है और इनका नाम क्या है, एस सुब्बा रायडू। और ये जो एस सुब्बा रायडू हैं वो पहले पेरू में भारतीय राजदूत थे। पीआईबी के नए महाप्र प्रधान महानिदेशक राजेश मल्होत्रा को बनाया गया है और ये सत्येंद्र प्रकाश का स्थान ले रहे हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे है विश्व बैंक के निदेशक मंडल में भारत द्वारा नामित कार्यकारी निदेशक नीति आयोग के जो एक्स सीईओ हैं परमेश्वरन अय्यर, इनका नियुक्ति किया गया है विश्व बैंक के निदेशक मंडल में और इन्होंने स्थान किसका लिया है, राजेश खुल्लर का स्थान लिया है।
अब पुरस्कार के बारे में ज़रा हम देख लेंगे, पुरस्कार और सम्मान। तो संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार दिया गया है। यहाँ पे 2019, 20 और 21 के पुरस्कारों का घोषणा किया गया था 25 नवंबर 2022 को ही, जिनका अभी हाल ही में वितरण किया गया है। द्रौपदी मुर्मू के द्वारा, हमारी राष्ट्रपति जो हैं। चलिए अगर हम यहाँ पे देखें तो संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार राशि के रूप में एक लाख रुपए दिए जाते हैं और अकादमी फेलोशिप के लिए तीन लाख रुपए यहाँ पे दिए जाते हैं। नेक्स्ट है फीफा के वर्ष 2022 के पुरस्कार। सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का पुरस्कार लियोनी मेसी को दिया गया है और ये अर्जेंटीना से हैं। सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉलर का पुरस्कार एक्लेक्सा सॉरी एलेक्सा पुलेट पुटेलास को दिया गया है जो कि स्पेन से है और ये लगातार दूसरा वर्ष है जब एलेक्सा पुटेलास को यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट है सर्वश्रेष्ठ कोच महिला का पुरस्कार सटीना विगमैन को दिया गया है जो कि ब्रिटेन से हैं और साथ ही सर्वश्रेष्ठ कोच पुरस्कार पुरस्कार दिया गया है लियोनेल स्कालोनी जो अर्जेंटीना से ही हैं। निधन के बारे में ज़रा यहाँ पे देख लेंगे। जावेद खान अमरोही जो कि बॉलीवुड के प्रसिद्ध अभिनेता थे। नंदमुरी तारक रत्न तेलुगु फ़िल्म के अभिनेता थे। के विश्वनाथ दक्षिण भारत के फ़िल्म निर्माता थे। परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान के पूर्व सैन्य तानाशाह और पीएम भी थे। यहाँ पे वाणी जयराम जो है वो पार्श्व गायिका थी, उनका निधन हो गया है हाल ही में और इन्हें पद्म विभूषण से भी 2023 में ही सम्मानित किया गया है, तो मरणोपरांत इनको ये दिया गया है। चलिए आगे हम देखेंगे पौष्टिक अनाजों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2023। हालांकि ये भारत की इनिशिएटिव है, भारत की इनिशिएटिव पे ही यहाँ पे यूएन के द्वारा 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स घोषित किया गया है। भारत सरकार ने अभी हाल ही में जो पौष्टिक अनाज होते हैं उनका नामकरण किया है और नाम क्या रखा है, श्री अन्न। तो ये पूछा जा सकता है आपसे एग्ज़ाम में, याद रखेंगे। अब इस श्री अन्न में कितने अनाज शामिल हैं तो हम देख लेंगे यहाँ पे चीनी व कंगनी कोदो, सॉरी चीनी व कंगनी, फिर कोदो, फिर रागी, बाजरा, ज्वार, राजगिरा या रामदाना या कुदकी, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें श्री अन्न में शामिल हैं। चलिए पौष्टिक अनाज के अगर हम फ़ायदे देखें ना दोस्तों तो ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। ये हमारे हेल्थ के लिए भी इम्पोर्टेंट होते हैं। फिर अगर इसको किसान ग्रो करेंगे तो उनको भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। वो इसलिए क्योंकि ये बंजर भूमि में भी पैदा कर किए जा सकते हैं और इनके लिए कम उर्वरक और रासायनिक जो खाद होते हैं उनका यूज होता है। तो ये जो हमारे पर्यावरण है उनके लिए भी बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। नेक्स्ट है बुक्स के बारे में देख लेते हैं। Victory city, victory city sorry victory city Salman Rushdie की बुक है। नेवर नेवर ये कोलिन हूवर और टेरिन फिशर की बुक है। सम्मेलन के बारे में अगर हम यहाँ पे देखें तो कुछ सम्मेलनों के जो इम्पोर्टेंट है उसके बारे में देखते हैं। राष्ट्रीय चावल कांग्रेस जो हुआ है 2023 का, वो उड़ीसा के कटक स्थित राष्ट्रीय चावल अनुसंधान में किया गया है 11 से 14 फेब के बीच में, और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा ही इसका उद्घाटन किया गया। अब ये चीज़ आप याद रखेंगे कि जो भारत राष्ट्रीय चावल अनुसंधान है वो कहाँ स्थित है? उड़ीसा में स्थित है। इस बात का ध्यान रखेंगे, एग्ज़ाम में ये प्रश्न आ सकता है। नेक्स्ट है महिला सशक्तिकरण पे जी ट्वेंटी सम्मेलन, ये आगरा में हुआ है बारह से ग्यारह और बारह फेब को। फिक्की के अध्यक्ष डॉक्टर रेड्डी की अध्यक्षता में ये संपन्न हुआ है। अगला है विश्व हिंदी सम्मेलन, बारहवां संस्करण था और पंद्रह से सत्रह फरवरी 2023 में नाडी फिजी में इसका आयोजन किया गया था। फिजी सरकार और भारत के विदेश मंत्रालय के तत्वाधान में इसका आयोजन किया गया था। थीम की बात करें तो हिंदी पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम मेधा मेघा तक मेधा तक, ठीक है। और ग्यारहवा कहाँ हुआ था? मॉरिशस में 2018 में हुआ था। अच्छा, ये पहला टाइम है जबकि कोई पैसिफिक कंट्री में विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया गया है, तो ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। अगला है ऑपरेशन तथा अभियान। ऑपरेशन दोस्त जो टर्की में और सीरिया में भूकंप आया था तो भारत ने राहत टीम भेजी थी भारत के तरफ से, तो इसका नाम क्या था? ऑपरेशन दोस्त नाम रखा गया था इसका। और तुर्की और सीरिया में जो भूकंप आया था वहाँ पे राहत कार्यों में हाथ बटाने के लिए भारत के द्वारा एक विशेष टीम को वहाँ पे भेजा गया था। अब यहाँ पे कुछ सैन्य अभ्यास के बारे में देख लेते हैं, जैसे डस्टलिक, ये इसका चौथा संस्करण था और ये सेना का जो सैन्य अभ्यास है वो है और भारत उज्बेकिस्तान के बीच में होता है। उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में इसका आयोजन किया गया था। अगला है सागर परिक्रमा। सागर परिक्रमा दोस्तों मत्स्यकी क्षेत्र के कल्याण हेतु केंद्र प्रायोजित कार्यक्रम है। मत्स्य पालन को बढ़ावा देना और समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र की रक्षा करना इसका मेन उद्देश्य है। अब ये तीन चरणों में अभी तक हुआ है। तो ये शुरू कब हुआ था? मांडवी में शुरू हुआ था पाँच मार्च 2022 को, ख़त्म पोरबंदर में छः मार्च 2022 को, शुरू जो दूसरा चरण था वो मंगरोल से बिरावल में हुआ था 22 सितंबर 2022 को। ख़त्म मूल द्वारका में हुआ 23 सितंबर 2022 को। और जो तीसरा चरण है, जो अभी हाल ही में 19 फेब 2023 को शुरू हुआ था, वो हजीरा पोर्ट पे शुरू हुआ था और ख़त्म हुआ मुंबई ससून डाक में। तो यहाँ पे आप ये चीज़ याद रखेंगे। नेक्स्ट है महोत्सव के बारे में देखेंगे। खजुराहो नृत्य महोत्सव, ये इसका फोर्टी नाइन्थ था जो कि वार्षिक होता है और साथ ही छतरपुर जिला में ये शुरुआत हुआ था इसका। और अगर हम देखें कि इसका आयोजन किसके द्वारा किया जाता है तो देख सकते हैं अलाउद्दीन खां संगीत एवं कला अकादमी भोपाल के माध्यम से ये आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है विविध। विविध में हम देखेंगे आईएनएस सुमेधा के बारे में। नौसैनिक प्रदर्शनी आइडेक्स जो हुआ था वो अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी है और इसमें आ, भारत की तरफ से आईएनएस सुमेधा ने भाग लिया था। जो आइडेक्स का आयोजन किया गया था वो अबू धाबी में किया गया था और गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा सुमेधा का निर्माण किया गया है। अगला है संयुक्त अभ्यास वीर गार्जियन, जो कि भारत और जापान के बीच में होता है। और गाइज़ ये पहला अवसर था जबकि किसी विदेशी जो हमारा एक्सरसाइज हो रहा था और उसमें भारतीय महिला ने इस दल का संचालन किया है, ठीक है। भारत जो जापान की एयर सेल्फ डिफेंस फोर्स है उसके साथ यह हुआ था और ये वायुसेना का है और पहला संयुक्त अभ्यास ये था। आयोजन कहाँ हुआ था? हयाकुरी जापान में इसका आयोजन हुआ था। भारतीय दल का संचालन किसने किया था? अवनी चतुर्वेदी। जैसा कि हमने अभी देखा कि यह पहला अवसर था जब किसी भारतीय महिला ने इस दल का संचालन किया है। नेक्स्ट है योग गुरु रामचंद्र की स्मृति में स्मारक सिक्का जारी किया गया है। 150वीं जयंती पे 150 मूल्य का स्मारक सिक्का यहाँ पे जारी किया गया है। एरो इंडिया 2023 आयोजन बेंगलुरु में किया गया था। येलाहंका वायुसेना केंद्र में उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। अमृत पैक्स 2023, अमृत पैक्स 2023 एक दशक के अंतराल के पश्चात राष्ट्रीय डाक टिकट संग्रह प्रदर्शनी का आयोजन हुआ है न्यू दिल्ली के प्रगति मैदान में और संस्कृति मंत्रालय और भारतीय फिलाटली कांग्रेस के सहयोग से अमृत पैक्स का आयोजन किया गया था। ग्रैमी पुरस्कारों का वितरण किया गया है, सिक्सटी फिफ्थ ग्रैमी पुरस्कारों का, तो हम उसके बारे में भी देखेंगे देखेंगे कुछ इम्पोर्टेंट जो है। एल्बम ऑफ द ईयर कौन है? हैरीज हाउस जो कि हैरी स्टाइल्स का है।
फिर record of the year about damn time और सॉन्ग ऑफ द ईयर किसको चुना गया है? Just light, just like that Bonnie Raitt का। सर्वश्रेष्ठ न्यू आर्टिस्ट समारा जॉय। सर्वश्रेष्ठ solo performance easy on me Adele, ठीक है। तो इतना हम याद कर लेंगे तो ये हमारे लिए बहुत है। ये सभी चीज़ें इतना डीपली नहीं पूछा जाता है एग्ज़ाम में। चलिए अब नेक्स्ट हम देखेंगे। यहाँ पे ये हमारे लिए याद रखने लिए बात है कि भारत की अनुष्का शंकर जो है सातवीं बार ग्रैमी से चूक गई हैं यहाँ पे, तो वो बताया गया है। भारत की प्रसिद्ध सितार वादक जो है पंडित रविशंकर।
उनकी छोटी बेटी हैं ये, जिनका नाम अनुष्का शंकर है, और इस वर्ष भी ग्रैमी पुरस्कार प्राप्त करने से वो फिर से चूक गई हैं। उनका एल्बम जो है बिटवीन अस, बिटवीन अस के लिए ग्लोबल म्यूज़िक एल्बम की कैटेगरी में और गाने उधेरोना को बेस्ट ग्लोबल म्यूज़िक परफॉर्मेंस की कैटेगरी में नॉमिनेट किया गया था। अब आगे अगर हम देखें तो लेकिन दोनों में से किसी भी कैटेगरी में नहीं जीत पाई हैं। चलिए बाफ्टा फिल्म पुरस्कार के भी बारे में यहाँ पे बताया गया है, इसको थोड़ा सा देखेंगे। सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर का award Berger film All Quiet on the Western Front के लिए दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ film All Quiet on the Western Front निदेशक एडवर्ड बर्गर हैं, तो ये दोनों सेम ही कैटे मतलब सेम ही फिल्म के लिए दिया गया है। नेक्स्ट है सर्वश्रेष्ठ गैर अंग्रेजी फिल्म फीचर, तो All Quiet on the Western Front, तो जलवा है भाई इनका। जर्मन फिल्म है ये और इनको अंग्रेजी फीचर जो सर्वश्रेष्ठ गैर अंग्रेजी फीचर है उसके लिए भी ये अवार्ड दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री केट ब्लैंचेट को दिया गया है फिल्म तार के लिए, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता ऑस्टिन बटलर जो कि फिल्म एल्विस के लिए दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ सपोर्टिंग अभिनेता बेरी केओघन को दिया गया है बंसीज ऑफ इरेसिन के लिए। चलिए अगर सर्वश्रेष्ठ सपोर्टिंग अभिनेत्री की बात करें तो कैरी कैंडोन बंसीज ऑफ इनिशेरिन के लिए इनको भी दिया गया है। तो गाइज़ इतना मतलब हमारे लिए बहुत है, इतना याद रख लेंगे तो बाकी सब आप एक बार ज़रूर से पढ़ लेंगे जब मैं प्री पीडीएफ को प्रोवाइड करूँगी। तो आते हैं अपने प्रश्न पे। तो गाइज़ हमने प्रश्न देख लिया था पहले ही, तो हम देखेंगे कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा। तो ये तो ए नंबर ऑप्शन सही है कि 15 फरवरी 2023 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसकी शुरुआत की थी, मतलब मंजूरी दी थी, और फिर जो इसका फाइनेंशियल ईयर 2022-23 है उस और इसका टाइम पीरियड है। और साथ ही यहाँ पे जो इस प्रोग्राम के लिए वित्तीय आवंटन किया गया है वो 3800 करोड़ रुपए का किया गया है। तो ये स्टेटमेंट गलत है। कितने का किया गया है आवंटन, आप हमें ये कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। पहले चरण में इस प्रोग्राम कार्यक्रम के लिए छः सौ तिरसठ गाँवों को शामिल किया जाएगा, तो ये भी सही है। यानी यहाँ पे option number C wrong answer, wrong statement है। चलिए थोड़ा सा और देख लेते हैं इसके बारे में। कल तो हमने बहुत अच्छे से इसको देखा ही था। 12 फरवरी यानी ये 15 फरवरी को ही केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा दिया गया था। यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है। और साथ ही अगर बात करें तो संचालन अवधि जो इसकी है वो 2022-23 से 25-26 तक के लिए है। वित्तीय आवंटन हमने अभी अभी देखा, जो ऑप्शन था वही गलत था। तो ये 4800 करोड़ रुपए की आ, की गई है और जो इसमें 2500 करोड़ की जो राशि होगी ना उसका उपयोग सड़कों के लिए किया जाएगा। यहाँ पे पहले चरण में 663 गांव को शामिल किया गया है। तो इस तरह गाइज आज का जो हमारा करंट अफेयर सेशन था उसे हमने कंप्लीट कर लिया है। मिलते हैं आपसे कल के वीडियो में। जय हिंद।